नमस्कार, मैं Ashok Kumar Bairwa. प्यारे विद्यार्थियों, हम Bryophyta पढ़ रहे थे और उसमें हम नया टॉपिक शुरू कर रहे हैं, Classification ऑफ Bryophyta, Bryophyta का वर्गीकरण। Bryophyta का वर्गीकरण, Classification ऑफ Bryophyta. Bryophyta शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम 1864 में ब्रान के द्वारा किया गया तथा इसमें शैवाल, कवक, लाइकेन व मॉस को रखा गया। तो रॉबर्ट, ये जो ब्रान था, ब्रान ने इसमें शैवालों को, कवकों को, लाइकेन को और मॉस को Bryophyta के अंदर रखा। सिम्पर ने Bryophyta को प्रभाग या डिवीजन का दर्जा दिया। तो Bryophyta को एक अलग डिवीजन का जो दर्जा दिया वो सिम्पर के द्वारा दिया गया। आइकलर ने Bryophyta को निम्न दो संवर्गों में वर्गीकृत किया। डिवीजन Bryophyta है, इसके दो क्लासेज के अंदर बांटा। कौन कौन सा? एक वर्ग तो हिपेटेसी और दूसरा मसाई। तो आइकलर जो है इसने Bryophyta को दो वर्गों में बांटा, एक हिपेटेसी में और दूसरा मसाई के अंदर। एंगलर ने प्रत्येक वर्ग को तीन गणों में विभक्त किया। जो आइकलर का जो वर्गीकरण था इसी में एंगलर ने और जोड़ दिया। जो हिपेटेसी और मसाई जो हैं इनको तीन तीन गणों के अंदर विभेदित कर दिया। तो हिपेटेसी के जो तीन गण आए वो कौन कौन से हैं? मार्केंसिएलीज, जंगरमैनिएलीज और एंथोसेरोटेलीज। ये तीन गण तो हिपेटेसी के अंदर हैं और मसाई के अंदर तीन गण कौन से शामिल किए? स्फेग्नेलीज, एंड्रीएलीज और ब्राइएलीज। ये तीन गण मसाई के अंदर एंगलर ने शामिल किए। हॉ, कैंपबेल, स्मिथ, तख्ताजन, सुस्टर, सुस्टर, हॉगसन, इन्होंने Bryophyta को तीन वर्गों में वर्गीकृत किया। तो प्रभाग डिवीजन तो हो गया Bryophyta और इसको तीन वर्गों में बांटा। कौन कौन सा? हिपेटेसी, एंथोसिरोटी और मसाई। ये इन वैज्ञानिकों ने Bryophyta को तीन क्लासेज में डिवाइड किया, हिपेटेसी, एंथोसेरोटी और मसाई। रॉथमेलर ने वनस्पति नामकरण पद्धति की अंतर्राष्ट्रीय नियमावली यानी आईसीबीएन के अनुसार Bryophyta के वर्गीकरण को निम्न प्रकार संशोधित किया।
तो जो रॉथमेलर था उसने आईसीबीएन जो अंतर्राष्ट्रीय नियमावली है उसके आधार पर Bryophyta के जो ये तीन वर्ग दिए थे इनको संशोधित किया। किस तरीके से? हिपेटिकोप्सिडा, एंथोसेरोटॉप्सिडा और Bryopsida. तो ये तीन वर्गों में Bryophyta को बांटा गया है। अगर आप दोनों Classification में देखोगे तो आपको केवल थोड़ा सा अंतर शब्दों का ही है, बाकी वही शब्द यहीं पे यूज किए गए हैं, वही इसी में यूज किए गए हैं, केवल इसको नियमावली से संशोधित किया गया है। हिपेटिकोप्सिडा या इसको हिपेटेसी भी बोल देते हैं, एंथोसिरोटॉप्सिडा आपको एंथोसिरोटी भी बोल देते हैं, और मसाई या Bryopsida. Bryophyta जो है इसको तीन वर्गों में बांटा गया है, हिपेटिकोप्सिडा या हिपेटेसी, एंथोसेरोटॉप्सिडा या एंथोसेरोटी, Bryopsida या मसाई। इन तीनों वर्गों का हम एक एक करके अध्ययन कर रहे हैं। इन तीनों की जो विशेषताएं मैंने ली हैं वो कंपैरेटिव करके ली हैं, तो आपको आसानी से याद हो जाएंगी। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं वर्ग हिपेटिकोप्सिडा। इस वर्ग के पादपों की आकृति यकृत या लीवर के समान होती है। इनका उपयोग यकृत संबंधी विकारों के उपचार में किया जाता है, अतः इस वर्ग के सदस्यों को लीवर वर्ट्स भी कहते हैं। तो इनको लीवर वर्ट्स, इनका जो दूसरा नाम है हिपेटिकोप्सिडा या हिपेटेसी, इनको लीवर वर्ट्स भी कहा जाता है। और लीवर वर्ट्स क्यों कहते हैं? इनकी आकृति है वो लीवर के समान होती है और लीवर के जो यकृत, लीवर के जो रोग हैं, विकार हैं, उनके उपचार में इनका उपयोग किया जाता है। दूसरा पॉइंट आता है, इनका पादप शरीर जो होता है, पादप काय जो होता है, थैलाब यानी थैलोइड या सुकायक जिसको हम कहते हैं, अथवा पर्णिल होता है। देखिए इनका जो सुकाय है थैलाब होगा, थैलोइड होगा, सुकायक होगा, मतलब जड़ तना पत्तियों में विभेदित नहीं होता। लेकिन पर्णिल थैलाब भी हो सकता है। किसका? पौरेला, रेडुला और फ्रैलुनेनिया, ये तीन पौधे हैं। फ्रै तीन पौधे हैं, पौरेला, रेडुला और फ्रूलेनिया। ये जो फ्रूलेनिया है ये, ये विशेष रूप से आपको याद रखना है। कई बार इसके, इसके संबंध में पूछ देते हैं कि फ्रूनेरी, फ्रूलेनिया जो है वो किस वर्ग का पौधा है, तो ये हिपेटिकोप्सिडा का है और इसका जो सुकाय है वो पर्णिल होता है।
इनमें थैलस की अव्यक्ष या वेंट्रल सतह पर मूलाभास यानी राइजोइड्स पाए जाते हैं और जो राइजोइड्स होते हैं एक कोशिकीय और अशाखित होते हैं। हम एंथोसेरोटोप्सिडा और Bryophyta के मूलाभास देखेंगे, वो अलग तरीके के मिलेंगे। हिपेटिकोप्सिडा के जो मूलाभास होते हैं वो एक कोशिक और अशाखित होते हैं। और ये काम क्या करते हैं, दो तरीके के हो सकते हैं, मूलाभास चिकनी व ग्लूकीय भित्ति युक्त होते हैं। ये चिकनी भित्ति युक्त है और ये ग्लूकीय भित्ति युक्त मूलाभास है और ये इनकी वेंट्रल सरफेस पर ये राइजोइड्स हैं, ये पाए जाते हैं। ये पौधों का स्थिरीकरण व जल अवशोषण का कार्य करते हैं। तो पौधे का में ये जल अवशोषण का कार्य है वो करते हैं। इनमें थैलस की अव्यक्त सतह पर ही हल्के बैंगनी रंग के बहुकोशिकीय स्केल पाए जाते हैं। ये वृद्धि क्षेत्र की रक्षा व जल अवशोषण का कार्य करते हैं। तो इनमें अव्यक्त सतह पर राइजोइड पाए जाते हैं जो एक कोशिक और अशाखित होते हैं। अव्यक्त सतह पर ही बहुकोशिकीय स्केल्स पाए जाते हैं जो क्या करते हैं, रक्षा व जल अवशोषण का कार्य करते हैं, वृद्धि क्षेत्र की रक्षा करते हैं और जल अवशोषण का कार्य करते हैं। अगला पॉइंट आता है, इनका बीजाणुद्भिद जो होता है वो तो गैमेटोफाइट की विशेषता ही थी। अब बीजाणुद्भिद की क्या विशेषता होती है, इनका जो बीजाणुद्भिद होता है वो फुट, सीटा और कैप्सूल में विभेदित होता है। लेकिन रिक्सिया के बीजाणुद्भिद में फुट और सीटा है वो एब्सेंट होते हैं। रिक्सिया का बीजाणुद्भिद सबसे सरलतम होता है जो केवल कैप्सूल का बना हुआ होता है। ये महत्वपूर्ण बिंदु है कि Bryophyta में सबसे सरलतम बीजाणुद्भिद किसका मिलता है, रिक्सिया का मिलता है। या Bryophyta में किसका बीजाणुद्भिद, बीजाणुद्भिद जो है स्पोरोफाइट है, केवल कैप्सूल का बना हुआ होता है, तो वो रिक्सिया का होता है। अगला पॉइंट है, इनका बीजाणुद्भिद पूर्ण रूप से भोजन और जल के लिए युग्मकोद्भिद पर आश्रित होता है। तो Bryophyta का जो बीजाणुद्भिद होता है वो युग्मकोद्भिद पर आश्रित होता है। हिपेटिकोप्सिडा का जो बीजाणुद्भिद होता है वो पूर्ण रूप से होता है और आगे वालों का हम आगे देखेंगे। सातवां पॉइंट है, इनके कैप्सूल में कोलुमेला का अभाव होता है, बंध कोशिकाएं यानी इलेटर्स के रूप में पाई जाती हैं। कोलुमेला इसमें पाया नहीं जाता कैप्सूल के अंदर और इलेटर्स पाए जाते हैं। जो बंध को सेल्स होती हैं वो इलेटर्स के रूप में पाई जाती हैं। इलेटर्स आर्द्रताग्राही होते हैं और बीजाणुओं के प्रकीर्णन में सहायता करते हैं। तो पूछा जाता है कि जो इलेटर्स हैं वो किसमें पाए जाते हैं, हिपेटिकोप्सिडा के सदस्यों में पाए जाते हैं। आर्द्रताग्राही होते हैं, काम क्या करते हैं, बीजाणुओं को प्रकीर्णन का काम वो करते हैं। ठीक है, और अंतिम पॉइंट है इसके एग्जाम्पल्स, उदाहरण। उदाहरण में इसमें आता है एक तो रिक्सिया, रिक्सिया का बीजाणुद्भिद सबसे सरलतम होता है, जो केवल कैप्सूल का बना होता है। और कई बार ये पूछ लिया जाता है कि रिक्सिया की जलीय जातियों का नाम लिखिए, वो रिक्सिया की जातियों का नाम लिखिए, तो एक तो रिक्सिया फ्लूटेंस, रिक्सिया आबुएंसिस, रिक्सिया की ये जलीय जातियां हैं। रिक्सिया फ्लूटेंस और रिक्सिया आबुएंसिस ये जलीय जातियां हैं रिक्सिया की। मार्केंसिया, प्लेजियोकेज्मा, पेलिया, पोरेला, पोरेला को मेडोथिका भी कहते हैं, और एक है क्रिप्टोथैलस मिराबिलिस, ये मृतजीवी ब्रायोफाइट है। Bryophyta के जो पौधे होते हैं वैसे स्वपोषी होते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, लेकिन ये महत्वपूर्ण है, पूछते हैं कि मृतजीवी ब्रायोफाइट का नाम लिखिए, तो क्रिप्टोथैलस मिराबिलिस ये मृतजीवी ब्रायोफाइट है। अब दूसरा वर्ग आता है एंथोसेरोटॉप्सिडा। एंथोसेरोप्सिडा या एंथोसेरोटॉप्सिडा, जैसे वहां पर लीवर जो हिपेटिकोप्सिडा के सदस्यों का सामान्य नाम लीवरवर्ट था, ऐसे ही इस वर्ग के सदस्यों को सामान्यतः क्या बोलते हैं, हॉर्नवर्ट्स बोलते हैं। इनका पादप काय जो होता है थैलोइड होता है, हिपेटिकोप्सिडा के अंदर भी थैलोइड होता था, कुछ में पर्निल मिलता है। तीसरा पॉइंट, इनके जो थैलस होता है उसकी अभ्यक्ष सतह पर मूलाभास पाए जाते हैं, हिपेटिकोप्सिडा के अंदर भी पाए जाते हैं। एक कोश के अशाखित होते हैं, ये लीवरवर्ट में भी एक कोशीय अशाखित ही होते हैं। मूलाभास केवल चिकनी भित्ति युक्त होते हैं, लेकिन वहां पर दो तरीके के मूलाभास मिल रहे थे, यहाँ पर केवल एक तरीके का मूलाभास पाया जाता है। अगला पॉइंट है, इनके जो थैलस है उसकी अभ्यक्ष सतह पर स्केल नहीं पाए जाते। हिपेटिकोप्सिडा के सदस्यों में ही स्केल मिलते हैं, एंथोसेरोप्सिडा या एंथोसेरोटॉप्सिडा या हॉर्नवर्ट के सदस्यों में स्केल नहीं पाए जाते हैं। अगला है, इनका बीजाणुद्भिद है फुट, सीटा और कैप्सूल में विभेदित होता है, तो उनका भी इसी में विभेदित होता है। और इनका बीजाणुद्भिद युग्मकोद्भिद पर अर्ध परजीवी होता है। अर्ध परजीवी कैसे होता है? यह जल के लिए युग्मकोद्भिद पर निर्भर होता है, भोजन स्वयं बना सकता है। हिपेटिकोप्सिडा का पूर्ण परजीवी था और एंथोसेरोप्सिडा जो है इसका अर्ध परजीवी होता है, पानी के लिए ही युग्मकोद्भिद पर निर्भर रहता है, भोजन ये अपना स्वयं बना लेता है। नेक्स्ट पॉइंट है, इनके कैप्सूल में कोल्यूमेला पाया जाता है, हिपेटिकोप्सिडा के अंदर नहीं पाया जाता, जो कैप्सूल को यांत्रिक सामर्थ्य प्रदान करने का काम करता है। तो ये कोल्यूमेला यहाँ पाया जाता है, कैप्सूल को जो मैकेनिकल सपोर्ट है वो प्रदान करने का काम करता है। इस वर्ग में आभासी इलेटर्स पाए जाते हैं, वहां तो सत्य इलेटर्स पाए जाते हैं हिपेटिकोप्सिडा या लिवरवर्ट में, और हॉर्नवर्ट के अंदर क्या पाए जाते हैं, स्यूडो इलेटर्स पाए जाते हैं। तो और इनमें जो आभासी इलेटर्स और जो सत्य इलेटर्स है उनमें अंतर क्या होता है, इनमें स्थूलन बैंड का अभाव होता है। सत्य इलेटर्स में स्थूलन बैंड पाए जाते हैं, आभासी इलेटर्स में स्थूलन बैंड नहीं पाए जाते। काम वही करते हैं, ये आर्द्रताग्राही होते हैं और बीजाणुओं के प्रकीर्णन में सहायता करते हैं। तो वास्तविक इलेटर या सत्य इलेटर्स जो पाए जाते हैं वो लीवरवर्ट में पाए जाते हैं और स्यूडो इलेटर्स जो पाए जाते हैं ये हॉर्नवर्ट के अंदर पाए जाते हैं। उदाहरण इसके एंथोसरोस, डेंड्रोसरोस, मेगासेरोस और नोटोथाइलस। एंथोसरोस के थैलस में नोस्टॉक नामक नील हरित शैवाल की कॉलोनी पाई जाती है। तो ये विशेष रूप से आपको याद रखना है कि जो एंथोसरोस है इसके थैलस में नोस्टॉक जो ब्लू ग्रीन एल्गी है उसकी कॉलोनी है वो पाई जाती है। तीसरा वर्ग आता है Bryophyta या मसाई। इस वर्ग के सदस्यों को सामान्यतः मॉसेज कहते हैं, हिपेटिकोप्सिडा को लीवरवर्ट कहते हैं, एंथोसरोप्सिडा को हॉर्नवर्ट कहते हैं और Bryophyta को मॉसेज के नाम से जानते हैं। अब हम तीनों के कंपैरेटिव देखते चलेंगे। इनके युग्मकोद्भिद पादप काय की दो अवस्थाएं होती हैं, प्रथम तंतु अवस्था और पर्णिल अवस्था। वहां पर जो हिपेटिकोप्सिडा जो है उनका पादप शरीर जो होता है कैसा होता है, थैलोइड होता है या पर्णिल होता है। एंथोसरोप्सिडा जो होता है उनका जो पादप शरीर होता है वो थैलोइड होता है और यहाँ पर इसके गैमेटोफाइट पादप जो है इसकी दो अवस्थाएं होती हैं, एक प्रथम तंतु अवस्था, दूसरी पर्णिल अवस्था। तीसरा पॉइंट, इनमें मूलाभास बहुकोशिकीय, शाखित और तिरछे पट वाले होते हैं, शाखित होते हैं। देखिए यहाँ पर हिपेटिकोप्सिडा के अंदर भी मूलाभास मिलते हैं, एंथोसरोप्सिडा के अंदर भी मिलते हैं, Bryophyta के अंदर भी मूलाभास मिलते हैं। लेकिन हिपेटिकोप्सिडा यानी लीवरवर्ट और एंथोसरोप्सिडा यानी हॉर्नवर्ट दोनों के अंदर तो मूलाभास जो मिलते हैं वो अशाखित होते हैं और Bryophyta के जो मूलाभास होते हैं वो शाखित होते हैं और तिरछे पट वाले होते हैं। तो ये अंतर है इनके अंदर। इनमें स्केल जो है वो नहीं पाए जाते, स्केल केवल लीवरवर्ट में पाए जाते हैं, हॉर्नवर्ट और मॉसेज जो है इनके अंदर स्केल नहीं पाए जाते हैं। पांचवा पॉइंट है, इनका बीजाणुद्भिद है फुट, सीटा और कैप्सूल में विभेदित होता है, जो तीनों में ही विभेदित होता है। स्फैग्नम व एंड्रिया में सीटा अस्पष्ट होता है, स्फैग्नम में और एंड्रिया में सीटा है उसकी स्थिति स्पष्ट नहीं होती है।
अगला पॉइंट है, इनका बीजाणुद्भिद युग्मकोद्भिद पर अर्धपरजीवी होता है, हॉर्नवर्ट की तरह ही होता है। जल के लिए तो युग्मकोद्भिद पर निर्भर होता है और भोजन जो है वो स्वयं बना सकता है, तो ये अर्धपरजीवी होता है। और इनमें जो कैप्सूल है उसके अंदर कैलुमेला है वो पाया जाता है। केवल लीवरवर्ट में कोलुमेला नहीं मिलता, हॉर्नवर्ट में भी मिलता है, मॉसेज में भी मिलता है। और जो क्या काम करता है, कैप्सूल को यांत्रिक सामर्थ्य प्रदान करने का काम करता है। इसके अलावा इलेटर्स जो हैं वो इस वर्ग के अंदर नहीं पाए जाते हैं। देखिए हॉर्न लीवरवर्ट जो होते हैं उसके अंदर सत्य इलेटर्स पाए जाते हैं, हॉर्नवर्ट जो होते हैं उनके अंदर आभासी लेटर्स पाए जाते हैं, और जो Bryophyta या मोसेज जो है इनके अंदर इलेटर्स नहीं पाए जाते हैं। सत्य इलेटर्स और आभासी इलेटर्स में जो मुख्य अंतर है वो है स्थूलन का है। सत्य इलेटर्स में स्थूलन पाया जाता है और आभासी इलेटर्स में स्थूलन नहीं पाया जाता। काम दोनों सेम करते हैं। Bryophyta या मॉसेज के कैप्सूल की अगर हम बात करें तो इनका जो कैप्सूल होता है सामान्यतः तीन भागों में विभेदित होता है। देखिए जो Bryophyta है उसका जो बीजाणुद्भिद जो होता है उस तीन भागों में विभेदित होता है, एक फुट होता है, सीटा होता है और कैप्सूल होता है। Bryophyta का जो कैप्सूल होता है ये भी तीन भागों में विभेदित होता है और तीन भाग कौन-कौन से होते हैं? पहला होता है अधः स्फीतिका या एपोफाइसिस, दूसरा प्रावरक या थीका और तीसरा प्राच्छद या ऑपरकुलम। ये कैप्सूल का चित्र दिया हुआ है। इसका जो नीचे का वाला भाग है ये तो कहलाता है एपोफाइसिस, ये बीच वाला जो भाग है ये कहलाता है थीका और ये ऊपर ढक्कन नुमा जो भाग है ये कहलाता है ऑपरकुलम। एपोफाइसिस जो होता है यह कैप्सूल के आधार पर फूली हुई एक कंदीय संरचना होती है। थीका है यह कैप्सूल का मध्य फलद या फर्टाइल भाग होता है और तीसरा भाग आता है वो है ऑपरकुलम। यह कैप्सूल का शीर्षस्थ भाग है जो कैप्सूल के ऊपर ढक्कन के रूप में पाया जाता है। कई बार ये पूछा जाता है कि Bryophyta के जो सदस्य है या मॉसेज के दो सदस्य हैं या किसी पौधे का नाम आ जाता है Bryophyta के, जैसे फ्यूनेरिया है या स्फेग्नम है, इनके नाम आ जाते हैं कि उनमें कैप्सूल के ऊपर एक ढक्कन नुमा संरचना पाई जाती है, उसको किस नाम से जानते हैं? एपोफाइसिस, थीका, ऑपरकुलम या कुछ और मिल जाएगा तो उसको क्या कहते हैं? तो ये ध्यान रखना है कि कैप्सूल के ऊपर ढक्कन के रूप में जो संरचना होती है उसको ऑपरकुलम कहते हैं। इनके कैप्सूल के स्फुटन की सुस्पष्ट क्रियाविधि होती है जो कैप्सूल के शीर्षस्थ भाग में उपस्थित परिमुख द्वारा संपन्न होती है, पेरिस्टोम, इसके द्वारा इनमें स्फुटन की जो क्रिया है वो होती है।
और जो परिमुख होता है वो परिमुख दंतों का बना होता है, पेरिस्टोमल टीथ जो होते हैं उनका बना हुआ होता है। जो परिमुख दंत हैं वो अकोशिकीय होते हैं, केवल क्यूटिन के बने होते हैं, जो आर्द्रताग्राही होने के कारण बीजाणुओं के प्रकीर्णन में सहायक हैं। अपवाद स्वरूप स्फैग्नम में परिमुख दांत या जो पेरिस्टोम जो है ये एब्सेंट होता है, स्फैग्नम जो है उसमें नहीं पाया जाता। देखिए जो हिपेटिकोप्सिडा था, एंथोसेरोप्सिडा था, उनमें इलेटर्स पाए जाते हैं। हिपेटिकोप्सिडा के सदस्य जो होते हैं उनमें सत्य इलेटर्स पाए जाते हैं जो आर्द्रताग्राही होते, होते हैं और बीजाणुओं के प्रकीर्णन में हेल्प करते हैं। एंथोसेरोप्सिडा की बात करें तो वहां पर वास्तविक इलेटर्स नहीं होते, आभासी इलेटर्स पाए जाते हैं जो भी आर्द्रताग्राही होते हैं और बीजाणुओं के प्रकीर्णन में हेल्प करते हैं। Bryophyta या मॉसेज के जो सदस्य हैं इनके अंदर इलेटर्स नहीं पाए जाते हैं। तो इलेटर्स क्या काम जो करते हैं वो पेरिस्टोमल टीथ करते हैं, परिमुख दांत करते हैं, ये आर्द्रताग्राही होते हैं और बीजाणुओं के प्रकीर्णन में सहायक होते हैं। अब आता है उदाहरण, मॉस जो है उनके उदाहरण आते हैं। तो पहला है स्फैग्नम, इसे इसका नाम पूछ लिया जाता है कि दलदल moss, carpet moss, peat moss या मॉस कॉटन के नाम से किसको जाना जाता है, तो स्फैग्नम को जाना जाता है। इसे दलदल मॉस बोलते हैं, बॉग मॉस, कारपेट मॉस या पीट मॉस और मॉस कॉटन, ये चार नाम हैं इसी के ही हैं ये। दूसरा है पॉलीट्राइकम, इसे गिलहरी पुच्छ की पूंछ मॉस के नाम से जाना जाता है या इसे रोमिल मॉस भी कहते हैं। एंड्रिया को ग्रेनाइट मॉस कहा जाता है। फ्यूनेरिया को रॉप मॉस या कॉर्ड मॉस के नाम से जाना जाता है। पोगोनेटम जो है इसका जटिलतम बीजाणुद्भिद होता है। हमने पढ़ा था पहले भी कि जो रिक्सिया है उसका सरलतम बीजाणुद्भिद होता है और फ्यूनेरिया और पोगोनेटम है इनका बीजाणुद्भिद जो होता है वो जटिलतम बीजाणुद्भिद होता है। बॉक्स बाउमिया जो है ये मृतजीवी ब्रायोफाइट है और डासोनिया जो है जिसे ऑस्ट्रेलियन मॉस भी कहते हैं ये सबसे बड़ा ब्रायोफाइट है। ठीक है, तो डायोसोनिया है ये सबसे बड़ा ब्रायोफाइट है। तो इस वीडियो में हमने Bryophyta का Classification देखा और इसके जो तीनों वर्ग हैं उनके लाक्षणिक लक्षण और उनके एग्जाम्पल्स हमने देखे। मैं समझता हूँ आपकी, आपके अच्छी तरीके से समझ में आया होगा। आपको वीडियो लगातार मिलता रहे इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। अगर आपके कोई क्वेश्चन है तो उसको कमेंट बॉक्स में डालें।